खलारी के नए प्रखन विकास पदाधिकारी संतोस कुमार ने दिया योगदान खलारी प्रखन मुख्याले में सनिवार को नए प्रखन विकास पदाधिकारी संतोस कुमार ने अपना योगदान दिया इस दोरान पर प्रखन विकास पददिकारी लेकराज नाग ने भुके दे कर उनका स्वागत किया और नए प्रखन विकास पददिकारी का पदभार ग्रहन कराया इस मौके पर नए प्रकंड विकास पदादिकारी संतोस कुमार ने कहा कि सभी कैसा हीयोग से खलारी प्रकंड को आगे ले जाने का काम किया जाएगा वहीं उन्होंने पूरे प्रकंड कार्याले का जायजा लिया और विभाग यादिकारियों के साथ बातचीत की इधर पुर्व बीडियो लेक राजनाग ने कहा कि उनका हमेशा पर्यास रहा कि खलारी प्रकंड राची जीला के सभी प्रकंड में अवल रहें इसके लिए मुझे हमेशा प्रकंड वासियों एवं प्रकंड कर्मियों का सकारात्मक सहयोग मिला साथ ही उन्होंने आसा जताय की नए प्रखनविकास पदादिकारी खलारी को एक नए आयाम तक ले जाए 27 जनवरी 2024 को प्रखनविकास पदादिकारी खलारी के रूप में मैंने रभार स्री संतोस कुमार जी को सौंप दिया है मैंने हमेशा ये प्रयास किया कि खलारी प्रखनड को राची के अवल प्रखनडों में रखा जाए इसमें मुझे सभी खलारी प्रखनवासियों का और खलारी के प्रखन कर्मियों का काफी सकारात्मक सहयोग मिला और हमने अपने लक्ष में काफी हद तक सफलता भी पाई मुझे पूरी उम्मीद है कि नए प्रखंड विकारस्पदादी कारी भी हमने जो प्रतिमान स्थापित किये हैं उनसे कहीं बढ़कर कारे करेंगे और खेलारी वासियों को सरकार की जो जनकल्यानकारी योजनाये हैं उनको घर घर तक पहुचाने में अपनी अहम होने का निर्वाह करेंगे धन्यवाद और नए विडियो साहब को भी बहुत-बहुत सुख्राम आए